तक उसकी लौ बढ़ती ही जा रही है, कम नहीं होने दी। वो एक बहुत बड़ी ताकत है, ईमानदारी एक बहुत बड़ी ताकत है। ये तो ये मोदी रूपी मगरमच्छ और ये सी बी आई रूपी जाल, अभी तक ये जो आरोप बाहर बाहर खड़े होकर आरोप लगा लगाते रहते, वो अभी तक आधी से ज्यादा कैबिनेट को जेल के अंदर डाल चुके होते और कई सारे सब बीस विधायक सस्पेंड कर रहे हैं, हमारे पंद्रह विधायक उन्होंने एफ I R दर्ज कर लिए, लेकिन अभी तक हमारे एक भी विधायक पे वो किसी भी तरीके का आरोप साबित नहीं कर पाए। पंद्रह विधायकों पे एफ I R दर्ज कर, लेकिन अभी भी एक भी विधायक पे अपना आरोप साबित नहीं कर पाए। ये ईमानदारी है, क्योंकि सारे झूठे केस थे। उनकी कुछ नहीं चली तो बीस विधायक को अयोग्य घोषित कर दिया, कहते डिस्क्वालीफाइड। बीस विधायक को अयोग्य घोषित कर दिया, उसमें मनोज भाई भी है, मैं भी हूं। लेकिन मैं कहता हूं, आप हमारा पद ले लोगे, आप हमारे साइन करने की अथॉरिटी ले लोगे, आप हमारी जिम्मेदारियां ले लोगे, लेकिन जो रिश्ता है, जो प्यार, जो विश्वास हमने लोगों में और कार्यकर्ता में बनाया है, मोदी जी वो कैसे छीन पाओगे, वो कैसे छीन पाओगे? ये प्यार, ये विश्वास, ये दृढ़ संकल्प, ये हमारी ताकत है और ये हमें मजबूत रखेगा। चाहे जब जब भी चुनाव हो आगे आने वाले, चाहे तो अभी हो या उन्नीस में हो या बीस में हो, जब भी चुनाव हो, जिस तरीके से पहले हम लड़े थे उसी मजबूती के साथ, उसी जज्बे के साथ, जुनून के साथ दोबारा हम सड़क पे खड़े होकर लड़ेंगे और जिस तरीके पहले धूल चटाई थी वैसे दोबारा धूल चटाएंगे। लेकिन जिस तरीके से यहाँ पे माननीय मंत्री गोपाल राय जी ने यहाँ पे संगठन की चर्चा करी, अभी हमें और ग्राउंड लेवल पे जाना पड़ेगा। मैं भी संगठन का पहले से ही बहुत पुराना व्यक्ति रह चुका हूं, संगठन से निकल के आया हूं, तो इसलिए जब तक कि हमारा बूथ मजबूत नहीं है, जब तक कि संगठन मजबूत नहीं है, तब तक कि किसी भी चीज की गारंटी नहीं दे सकते। अगर हमें जीत की गारंटी लेनी है तो हमें यहाँ पे अगर जंगपुरा में एक सौ छब्बीस बूथ है तो एक सौ छब्बीस बूथ दिखाने पड़ेंगे, तब हमें अपने चुनाव की गारंटी ले सकते हैं। उससे पहले गारंटी नहीं ले सकते। हम ये उससे पहले बोल देना चुनाव जीत जाएंगे और फलाना हो जाएगा, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, मैं भी बोल रहा हूं, लेकिन तब तक ये उस चीज की गारंटी नहीं ले सकते। जिस दिन यहाँ पे एक सौ छब्बीस बूथ इकट्ठे हो गए, जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के हो उसके पूरे बूथ इकट्ठे हो गए, उस दिन समझ लीजिए हम गारंटी ले सकते हैं कि हम चुनाव जीत पाएंगे, उस दिन हम गारंटी ले सकते हैं। इसलिए जितने पदाधिकारी आए, जितने कार्यकर्ता आए, उनसे यही गुजारिश है कि जमीन पर जाके हर एक व्यक्ति को जोड़ना है। जैसे जंगपुरा से मैं चालीस हजार वोट से जीता था, मनोज भाई कई हजार वोट से जीते थे, राजू भाई कई हजार वोट से जीते थे, पार्षद बैठे वो भी कई हजार वोट से जीते। हर एक व्यक्ति को जिसने Aam Aadmi Party को पसंद किया है उससे हमें घर से निकालना पड़ेगा। हमें सोचते हैं कि ये फलाना है, ये एस सी है, ये Bjp है, फलाना है, लेकिन अगर हमें सड़सठ सीटें मिली हैं तो बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो चाहे हमारे पार्टी में जुड़े हो चाहे नहीं जुड़े हो, लेकिन पार्टी से सहानुभूति रखते हैं, उन सारे व्यक्ति को हमें पार्टी में लेके आना है, उन सारे व्यक्ति को हमें पार्टी में लेके आना है। और मैं एक दिन कोई मुझसे डिस्कशन कर रहा था, वो मुझसे पूछ रहा था कि हमारा पार्टी का विजन क्या है, हमारी पार्टी की डायरेक्शन क्या है, हमारी पार्टी का लक्ष्य क्या है। तो एक दो दिन मैंने सोचा और सोचने के बाद जो चीज मेरे दिमाग में आई वो मैं आपको बताता हूं कि जब जब विजन की बात होती है, जब जब मिशन की बात होती है, arvind kejriwal मुख्यमंत्री जी ने अपना विजन साफ कर दिया है कि इंसान का इंसान से वो भाईचारा, यही पैगाम हमारा। उन्होंने तो हमेशा से साफ कर दिया है। तो अगर इंसान का इंसान से वो भाईचारा, यही पैगाम हमारा, तो हमें इस देश के किसी भी इंसान को छोड़ नहीं सकते। ये इंसान हर एक व्यक्ति को हमें इस परिवार में लाना पड़ेगा, हर एक व्यक्ति को इस परिवार में लाना पड़ेगा, तभी हमारा परिवार मजबूत होगा, तभी हमारा लक्ष्य पूरा होगा। हम ये नहीं कर सकते ये इस धर्म का, इस जाति का, ये इस पार्टी का, ये उस पार्टी का है। जितने लोग हैं उन सबको हमारे एक छत्र में लाना पड़ेगा, एक छतरी के नीचे लाना पड़ेगा, तभी हमारा भाईचारा कामयाब होगा, तभी हमारा देश सुरक्षित होगा, तभी हमारा सम्मान, देश का सम्मान और गौरव बनेगा। बाकी आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।